हेलो नमस्कार दोस्तों, पूजा कंप्यूटर में आपका स्वागत है। मैं हरीश। आज के टॉपिक में आपको बताएंगे दोस्तों, हमारे सीएससी में एक न्यू फीचर आया है दोस्तों, ई-Sign का। ई-Sign हमारा देखिए, CSC e sign services are now live for CSC VLE। इसमें हम ई-Sign की मदद से कोई भी डॉक्यूमेंट्स हमें कहीं भी आ, मंगाना है तो हम ई-Sign करके उसको भेज सकते हैं और किसी को द्वारा मंगवा सकते हैं। देखिए यहाँ ई सर्विस है, देखिए यहाँ पे go completely paperless switch to CSC e sign, register your so yourself for free. मतलब ये रजिस्ट्रेशन जो है आप फ्री में कर सकते हैं, ई-Sign का रजिस्ट्रेशन आप फ्री में कर सकते हैं। देखिए इसका मेन साइट है, to register visit e sign C S C cloud dot in पे जाके आप ये कर सकते हैं, या डायरेक्ट यहाँ पे आपको लिंक दिया गया है। देखिए यहाँ पे क्लिक here, इस पे क्लिक करिएगा तो ये आपका ई-Sign जो आपका रजिस्ट्रेशन पोर्टल है उस पे वहाँ पे आप चले जाइएगा, वहाँ से आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और ई-Sign का दोस्तों पूरे मतलब इंडिया में वैलिड है, ई-Sign से आप करके कोई भी डॉक्यूमेंट को वो कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, ये टोटली वैलिड है ई-Sign का। तो इसके लिए रजिस्ट्रेशन हम कैसे करते हैं, तो यहाँ क्लिक here पे बटन पे क्लिक कर देंगे। सिंपली क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे go paperless with CSC e sign platform आ गया। यहाँ पे देखिए यहाँ पे get your signature ID now, अगर आपको करना है तो आए तो इस, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, get your signature ID now. ठीक है, देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन ये सब दिया गया है। यहाँ पे सिंपली हमें get your signature ID now पे क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, Aadhaar offline KYC XML not older than 90 day, ये आपको लोड करना पड़ेगा। Aadhaar offline KYC XML not older than 90 day, और इसको आपको लोड करने के लिए यहाँ पे लिंक दिया गया है, क्लिक here, इस बटन पे क्लिक करके इसको हमको डाउनलोड करना है। उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। आप लोग भी इसको रजिस्ट्रेशन करने के पहले आधार जो मांग रहा है एक्सएमएल फाइल, वो आप यहाँ से क्लिक करिएगा, click here to this link, और इस लिंक पे आ जाइएगा। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है आपको एक ऑप्शंस मिलेगा यहाँ पे, आ, यहाँ पे है ऑप्शंस, यहाँ पे देखिए Aadhaar paperless offline e KYC beta, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे दिख रहा है Aadhaar paperless offline e KYC beta option पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आधार नंबर पूछेगा, आधार नंबर इंटर करना है। उसके बाद जो वेरिफिकेशन कोड दिया गया है वो टाइप करिए। उसके बाद send O T but send O T P button पे क्लिक करना है। एक ओ टी पी जनरेट होगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों।
सीएससी से रिलेटेड बहुत सारे आपको वीडियो मिलेंगे दोस्तों हमारे चैनल पे। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम ओटीपी अपना इंटर कर लेते हैं, उसके बाद डाउनलोड बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे कोड मांग रहा है, कोड भी आप कुछ भी दे दीजिए। देखिए यहाँ डाउनलोड हो गया। डाउनलोड बटन पे जाएंगे, इसको अनजिप करना है। यहाँ पे पासवर्ड जो दिए वो टाइप करना पड़ेगा। देखिए एक्स एम एल ए बन गया हमारा। यहाँ पे कॉपी कर लेंगे इसको और डेस्कटॉप पे पेस्ट कर लिया। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा पासवर्ड आपको यहाँ पे इंटर करना है, जो आप shareable code to your paperless, तो वन टू थ्री फोर हम डाल दिए, आप भी कुछ भी टाइप कर सकते हैं। अब आइएगा हम यहाँ पे आएंगे अपना यहाँ पोर्टल पे। देखिए यहाँ पे आ गया। यहाँ पे मोबाइल नंबर से हम करेंगे signature ID type mobile number. यहाँ पे हम अपना ईमेल आईडी डाल देंगे। उसके बाद email as a in Aadhaar, yes हमारा आधार में ईमेल आईडी है, यस कर दिया। यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर दीजिएगा। यहाँ पे पैन नंबर नेसेसरी नहीं है। यहाँ पे जो आपने एक एक्स एम एल फाइल जो डाउनलोड किया आधार का, वो यहाँ पे ले आएंगे। क्या नाम से था, ऑफलाइन वो ऐप से है, ये यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए आ गया। फाइल शेयरेबल कोड क्या था वो यहाँ पे हम जो डाले थे वहाँ पे पासवर्ड, वो हम यहाँ पे इंटर कर लिया। ई साइन पिन आप क्या रखना चाहते हैं वो आप टाइप करिएगा। जो आप ई साइन पिन अपना देना चाहते हैं वो पिन यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद confirm e sign, confirm e sign जो आपने दिया वो कोड दोबारा यहाँ पे रिपीट करना है। उसके बाद कंफर्मेशन बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सिक्स डिजिट का आपका कोड होना चाहिए। उसके बाद छः डिजिट का यहाँ पे ई साइन पिन होना चाहिए। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम सबने सबमिट बटन पे क्लिक किया, देखिए इस तरह का कंफर्मेशन पेज आ गया। इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे नाम आ गया मेरा, यहाँ पे मोबाइल नंबर आ गया, ईमेल आईडी आ गया और यहाँ पे ईमेल वेरिफिकेशन कोड मांग रहा है। यहाँ पे जनरेट ओटीपी बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा ओटीपी ईमेल पे चला जाएगा।
वो ईमेल का ओटीपी हम यहाँ पे इंटर करेंगे। देखिए ओटीपी आ चुका है। ओटीपी यहाँ से कॉपी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना है। देखिए ईमेल हमारा वेरीफाई हो चुका है। यहाँ मोबाइल पे जनरेट ओटीपी बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए हमारा मोबाइल पे ओटीपी जनरेट हो चुका है। अब ये ओटीपी हम यहाँ से ले लेंगे। उसके बाद ओटीपी यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद वेरीफाई बटन पे सिंपली क्लिक कर देना है। देखिए आ गया सिग्नेचर, एक सब्सक्राइबर एग्रीमेंट आ गया, सीएससी सब्सक्राइबर एग्रीमेंट। देखिए यहाँ पे पब्लिश बाय, ये देखिए रजिस्ट्रेशन डेट ऑफ पब्लिकेशन सत्ताईस फरवरी इतना, वर्जन नंबर है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पूरा आ गया, इसका इसका इंस्ट्रक्शन पूरा दिया गया है इसके बारे में। उसके बाद सिंपली इसके टर्म एंड कंडीशन बटन पे क्लिक कर देना है, एग्री एंड प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। देखिए ये एक्चुअली फ्री है, फ्री पैकेज मिल रहा है, तो इसलिए यहाँ पे पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे बाय now पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका एक वीडियो मतलब आपको देना पड़ेगा। देखिए guidelines for video capture, capture आप वीडियो कैसे कैप्चर कीजिएगा, आपके लैपटॉप या पीसी में वेब कैम लगा हो तो उससे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, कैमरा से भी वो कर सकते हैं कनेक्ट करके। तो देखिए यहाँ पे सिंपली देखिए the internet connectivity is available throughout the recording, मतलब रिकॉर्डिंग के टाइम में आपका इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, ठीक ना। The background is the light colour, light colour में होना चाहिए background. The light is proper and the face is clearly visible while capturing the video, मतलब जब आप वीडियो कैप्चर कर रहे हो तो फेस आपका क्लियरली नजर आना चाहिए। और only the applicant should appear the capturing the video, मतलब सिर्फ अप्लीकेंट का पिक्चर आना चाहिए अब जब आप वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो। Read the instruction display on the screen while capturing the video, instruction जो दिया गया है उसको आपको देखना है, पढ़ना है वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम में। Click the submit button once you have the completed the video capture, जब आपका वीडियो कैप्चर कंप्लीटेड हो जाता है तो आप सबमिट बटन पे सिंपली क्लिक कर दें। उसके बाद simply term and condition button पे क्लिक करना है। उसके बाद एग्री एंड प्रोसीड बटन पे सिंपली क्लिक करें। उसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया। अब हम अपना वेब कैम स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए कैप्चर वीडियो, देखिए यहाँ पे आ गया। क्या करना है, while capturing the video state the display instruction. देखिए यहाँ पे बोलना है my name is Harilal Kumar and I have applied for CSC e sign services, ये हमको बोलना है। तो सिंपली हम कैप्चर वीडियो पे क्लिक कर देते हैं। कैप्चर वीडियो पे क्लिक करने के बाद हमारा वीडियो कैप्चर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कैप्चर वीडियो करेंगे, ये लाओ, देखिए हमारा वीडियो आ गया। अब यहाँ पे सिंपली हम ये करेंगे, बोलेंगे my name is Harilal Kumar and I have applied for CSC e sign services. Simply save video पे क्लिक कर देंगे। देखिए सेविंग हो रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा, सेव हो जाएगा। देखिए दोस्तों, कंप्लीटेड रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट आ गया, सक्सेसफुली ये हो गया। ये आप रेफरेंस के लिए यहाँ से डाउनलोड करके आप रख सकते हैं। सिग्नेचर आईडी आ गया, यहाँ पे सिग्नेचर आईडी आ गया, नेम आ गया, ईमेल आईडी आ गया, पैन नंबर नहीं दिए थे, पिन कोड आ गया, एड्रेस आ गया, यहाँ पे स्टेट आ गया, यहाँ पे देखिए बार कोड आ गया, कंट्री आ गया। इसको आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो यही होता है रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस दोस्तों। इस तरह से आप ई-Sign का अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और कहीं भी डॉक्यूमेंट को ई-Sign आप सेंड करके यूज कर सकते हैं। कहीं भी रहिए आप ई-Sign डॉक्यूमेंट को सेंड कर सकते हैं, अपना यूज कर सकते हैं ई-Sign का। और ये टोटली वैलिड है दोस्तों। तो इस तरह से आप ई-Sign रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।